नमस्कार है दोस्तों चत्तीसगर की ताजा खबर में तो इस समय की बड़ी खबर सामने आई है। मौत के गम में दूबे घर में घुसा जहरीला साप, परिवार में मची अफ्रा तफ्री, कोरबा, सड़क दुरगटना में युवक की मौत के बाद घर में पसरे मातम के बीच जहरीले अहिराज साप के आ जाने से परिवार के साथ ही महमानों के बीच अफ्रा तफ्री मच गई साप की वजह से पूरा परिवार दर गया आनन फानन में स्नैक कैचर्स को बुलाया गया जिसके बाद साप का रेस्क्यू किया और परिवार के लोगों ने रहत की सांस ली जानकारी के अनुसार कोरबा में बालको थानान तरगत बैलगिरी बस्ती में उस वक्त अफरा तफ्री की स्थिती निर्मित हो गई जब गम के साए में दूबे परिवार के घर जहरीला अहिरात साप प्रवेश कर गया घर में पहले ही काफी महमान मौझूद थे उनकी नजर जब साप पर पड़ी तब वे देहशत में आ गए आनन फानन में सर्पमित्रों को फोन किया गया सूचना मिलते ही सर्पमित्र बिना देर किये मौके पर पहुँचे और साप का रेस्क्यू किया जब जाकर लोगों ने राहत की सांस ली बता दे कि जिस घर में साप घुसा था उस घर के युवक प्रदीप मसील की सरक दुरगटना में 24 गंटे पहले मौथ हुई थी जिससे पूरे परिवार के उपर दुखों का पहार तूट पड़ा था ऐसी स्थिती में साप की मौझूदगी से परिवार की समस्या और भी बढ़ गई थी साप के रेस्क्यो का काम जैसे ही पूरा हुआ घर वालों ने रोते हुए घटना के विशय में बताया जिस पर सर्पमित्रों ने परिवार वालों को हिम्मत से काम लेना की बात कही वही घर वालों के द्वारा दिये जा रहे डोनेशन को सर्पमित्र ने ये कहते हुए मना कर दिया कि यह मेरा फर्ज था